दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे बड़ी खबर, बिहार के सात जिलों में भारी बारिश का अलर्ट, Patna में झमाझम से जल भराव। जी हां, बिहार के जिलों में अगले 24 घंटों में भारी बारिश की चेतावनी जारी की गई है। इन जिलों में पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, सुपौल, अररिया, किशनगंज, शिवहर, मुजफ्फरपुर, Sitamarhi, दरभंगा, मधुबनी शामिल है। यहाँ गरज तड़क के साथ बारिश की चेतावनी जारी की गई है। वहीं Patna में दिन भर बारिश से शहर के सड़कें और संपर्क पथों के निचले इलाकों में जलजमाव हो गया है। ज्यादातर स्थलों से दो से तीन घंटे में बारिश का पानी निकल गया, लेकिन निचले इलाके से पानी निकलने में समय लगा। ऐसा होने से ट्रैफिक धीरे हुई, जिसके कारण जाम की समस्या बन गई। अगली बड़ी खबर, लगातार बारिश से फिर बढ़ने लगा है गंगा और कोसी का जलस्तर, अररिया में नोना नदी उफनाई। जी हां, लगातार बारिश के कारण कोसी, सीमांचल और पूर्वी बिहार में गंगा और कोसी सहित अन्य नदियों का जलस्तर फिर से बढ़ने लगा है। इससे बाढ़ पीड़ित की परेशानी बढ़ने लगी है। सुपौल जिले में कोसी नदी के घटने के बाद फिर से पानी का डिस्चार्ज बढ़ने लगा है। वहीं सहरसा जिले में भी कोसी के जलस्तर में हल्की से बढ़ोतरी हुई है। कटिहार जिले में गंगा और कोसी नदी के जलस्तर में लगातार वृद्धि जारी है। इस कारण दोनों नदियां खतरे के निशान एक बार फिर एक मीटर ऊपर बह रही है। इसके अलावा अररिया जिले के सिकटी प्रखंड से होकर बहने वाली नेपाली नदी नोना गुरुवार को फिर से उफना गई। इससे नदी का पानी निचले इलाके के आधा दर्जन गांव में पानी घुस गया। आपको बता दें कि इस साल तेरहवीं बार नोना नदी उफनाई है। बड़ी खबर, पंचायत चुनाव से पहले गांवों को जगमगाने की तैयारी, सीएम नीतीश कुमार ने हर गांव में सोलर स्ट्रीट लगाने का दिया निर्देश। जी हां, पंचायत चुनाव से पहले गांवों को जगमगाने की तैयारी कर ली गई है। सभी गांवों को सोलर लाइटों से रोशन किया जाएगा। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने पंचायती राज विभाग को निर्देश दिया है कि सोलर स्ट्रीट लाइट लगाने के लिए स्थलों के चयन को लेकर सर्वे ठीक से कर ले। सभी स्थलों का चयन एक ही साथ कर ले। सोलर स्ट्रीट लाइट को लगाए जाने के क्रम में स्थल चयन इस प्रकार हो कि कोई भी इस योजना से वंचित न रहे। बड़ी खबर, बिहार में पंचायतों के खाते से राशि निकासी पर लगी रोक हटी, इस शर्त के साथ नया आदेश जारी। जी हां, सरकार ने त्रिस्तरीय पंचायतों के खाते से आदर्श आचार संहिता के दौरान राशि के उपयोग को लेकर गुरुवार को नया निर्देश जारी किया है। पंचायती राज विभाग ने कहा है कि क्रियान्वयन सभी महत्वपूर्ण योजनाएं जिनका क्रियान्वयन शुरू हो गया है, उन कार्यों एवं राशि के भुगतान पर लगी रोक को शर्त के साथ हटाया जा रहा है। साथ ही कहा है कि कार्यों के क्रियान्वयन, अनुश्रवण व धनराशि भुगतान राज्य निर्वाचन आयोग के स्तर से निर्गत आदर्श आचार संहिता का पालन करते हुए सुनिश्चित करने का निर्देश दिया है। विभाग के अपर मुख्य सचिव अमृतलाल मीणा ने गुरुवार को आदेश जारी किया है।
अगली बड़ी खबर, बिहार सरकार ने पंचायत चुनाव में खर्च के लिए दिए एक करोड़ रुपए। जी हाँ, बिहार सरकार ने ग्राम पंचायत और ग्राम कचहरी के चुनाव को लेकर एक करोड़ रुपए जारी किया है। इनमें से 109 करोड़ राज्य निर्वाचन आयोग को दिए गए हैं, वहीं शेष 55 करोड़ राशि जिले को जारी की गई है। पंचायती राज विभाग ने राशि जारी करने से संबंधित आदेश जारी किया है। मालूम हो कि राज्य में ग्यारह चरणों में चुनाव होने हैं। पहले चरण के चुनाव को लेकर बुधवार को अधिसूचना भी जारी कर दी गई है। बड़ी खबर, राज्य के लोग इस ऐप पर करें मुखिया, सरपंच और जनप्रतिनिधियों की शिकायत, 24 घंटे में होगा समाधान। जी हाँ, पंचायत चुनाव 2021 के लिए राज्य निर्वाचन आयोग ने आम लोगों की सुविधा के लिए अपनी वेबसाइट पर कई व्यवस्थाएं की है। इनमें सबसे प्रमुख समाधान ऐप है। इस ऐप पर कोई भी व्यक्ति अपने क्षेत्र के मुखिया, सरपंच या अन्य जनप्रतिनिधियों की शिकायत, आदर्श आचार संहिता उल्लंघन, सुझाव एवं समस्या दर्ज करा सकते हैं। लोगों की समस्या का समाधान 24 घंटे में किया जाएगा। इसके अलावा राज्य के मतदाताओं को यदि किसी प्रकार की कठिनाई होती है तो वह राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा जारी हेल्पलाइन नंबर पर संपर्क कर सकते हैं, जिसका नंबर है one eight double zero three four five seven two four three. बड़ी खबर, जयप्रकाश लोहिया के विचारों की पढ़ाई जारी रहेगी, विवाद के बाद सामने आए शिक्षा मंत्री विजय चौधरी। जी हां, बिहार के सारण स्थित जयप्रकाश नारायण विश्वविद्यालय में जेपी और राम मनोहर लोहिया के विचारों को ही पीजी के पाठ्यक्रम से हटाने का मामला गरमाने के बाद गुरुवार को शिक्षा मंत्री विजय चौधरी सामने आए और सरकार का रुख साफ किया। शिक्षा मंत्री ने कहा कि जयप्रकाश और लोहिया के विचारों की पढ़ाई जारी रहेगी। शिक्षा मंत्री ने कहा कि सरकार दूसरे विश्वविद्यालयों में भी ऐसे मामलों की जानकारी लेगी। उन्होंने साथ ही कहा कि हम लोगों के समझ में यह बात नहीं आ रही कि सीबीएसई का पाठ्यक्रम में इस तरह के परिवर्तन से क्या लगाव है। कुछ लोगों के राजनीतिक विचार को पाठ्यक्रम से अलग क्यों किया गया, यह समझ से परे है। कहा कि छपरा के कुलपति ने भी अपनी तरफ से कोई आदेश दिया हो, ऐसी बात नहीं है। यह जिस रूप में हुआ है हम लोग इसे उचित नहीं मानते हैं। बड़ी खबर, कोरोना के नए वेरिएंट एमयू को लेकर WHO ने जताई चिंता, कहा वैक्सीन को भी मात दे सकता है यह वेरिएंट। जी हाँ, कोरोना के नए वेरिएंट पर विश्व स्वास्थ्य संगठन ने कहा कि नए वेरिएंट एमयू में वैक्सीन को चकमा देने के लक्षण नजर आ रहे हैं। संयुक्त राष्ट्र के स्वास्थ्य संगठन ने वायरस के नए रूप को वेरिएंट ऑफ इंटरेस्ट की कैटेगरी में रखा है और कहा है कि इस पर बहुत ही करीबी से नजर रखी जा रही है। एमयू वेरिएंट को 23 अगस्त को WHO की निगरानी में रखा गया था। एमयू को वैज्ञानिक नाम B point one point six two one से भी जाना जाता है और यह वेरिएंट कई म्यूटेशन से बना हुआ है जो इम्यून को आसानी से चकमा दे सकता है। बता दें कि WHO ने वायरस के म्यूटेशन को लेकर कहा है कि म्यूटेशन की व्यापकता की उचित महत्व देना चाहिए, क्योंकि सभी देशों में सही सीक्वेंसिंग की व्यवस्था अभी तक नहीं की गई है।
बड़ी खबर, बॉलीवुड को लगा एक और झटका, हार्ट अटैक से सिद्धार्थ शुक्ला का निधन। जी हां, गुरुवार की सुबह बॉलीवुड के लिए रोज की तरह नॉर्मल और खुशनुमा नहीं रही। महज 40 साल की उम्र में एक्टर सिद्धार्थ शुक्ला ने दुनिया को अलविदा कर दिया। मिली जानकारी के मुताबिक दिल का दौरा पड़ने से उनका सुबह करीब 10 बजे ही निधन हो गया। रिपोर्ट्स के मुताबिक बुधवार रात सोने से पहले उन्होंने कोई दवाई खाई थी, जिसके बाद वह सुबह उठे ही नहीं। बड़ी खबर, बिहार विधानसभा के 100 साल शताब्दी समारोह में आएंगे राष्ट्रपति, पीएम को भी न्योता देंगे विजय सिन्हा। जी हां, बिहार विधानसभा का शताब्दी वर्ष चल रहा है। शताब्दी वर्ष के मौके पर भव्य कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा। इस कार्यक्रम में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद भी शिरकत करेंगे। इसकी जानकारी देते हुए विधानसभा अध्यक्ष विजय सिन्हा ने कहा कि दिल्ली में उन्होंने कल राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद से मुलाकात कर कार्यक्रम का न्योता दिया है। विजय सिन्हा ने कहा कि राष्ट्रपति ने उनका निमंत्रण स्वीकार भी किया है। उन्होंने बताया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को भी इसमें आने का न्योता देंगे। उम्मीद है कि समापन समारोह में प्रधानमंत्री जरूर शिरकत करेंगे। इसके बाद उन्होंने जानकारी दी कि केंद्रीय रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव से भी मिलेंगे। विधायकों के रेल से संबंधित कुछ मामले हैं, हम उस पर उनसे वार्ता करेंगे। बिहार एक श्रमिक राज्य है, वहां से कई लोग दूसरे राज्यों में काम के लिए जाते हैं। रेलवे में सुविधा बढ़िया से मिले, इस पर भी वार्ता करेंगे। बड़ी खबर, लॉकडाउन के बाद यूपी से बिहार के इन जिलों के लिए शुरू हुई बस सर्विस, जाने किराया और टाइम टेबल। जी हां, बिहार के लोगों के लिए खुशखबरी है। लॉकडाउन के कारण लखनऊ से मुजफ्फरपुर बंद पड़ी सरकारी बस सेवा का परिचालन शुरू हो गया है। प्रतिदिन यह बस यूपी के चारबाग से दोपहर दो बजे खुलती है और आलमगंज गोरखपुर होते हुए मुजफ्फरपुर इमलीचट्टी बस स्टैंड में सुबह चार बजे पहुंचती है। इसके बाद दोपहर दो बजे मुजफ्फरपुर से चारबाग को रवाना होती है। यह बस उत्तर प्रदेश पथ परिवहन निगम की है। इसके परिचालन से लखनऊ जाने वाले यात्रियों को काफी सुविधा होगी। इसका किराया करीब छह सौ रुपये है। बताते चले कि पिछले दिनों बीआरटीसी ने Patna से मुजफ्फरपुर पिपराखुटी भाया नई दिल्ली तक सरकारी बस सेवा शुरू की थी। कोरोना के बाद से ही इन बसों का परिचालन बंद था। गांधी मैदान Patna से यह बस खुलती है जो दिल्ली के कौशाम्बी तक जाती है। अगली बड़ी खबर, ट्रेन में बॉडी वॉर्न कैमरा से लैस होंगे आरपीएफ के जवान। क्राइम पेट्रोल के लिए इंडियन रेलवे का अनोखा प्रयोग। जी हां, चलती ट्रेन में यात्रियों की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए अब आरपीएफ के escort party body worn camera से लैस होगी। यह कैमरा कंधे के पास लगा होगा। मुजफ्फरपुर आरपीएफ को 12 कैमरा मिला है। फिलहाल आरपीएफ तीन ट्रेनों में एस्कॉर्ट कर रही है। जल्द यह सुविधा बहाल कर दी जाएगी। एस्कॉर्ट पार्टी के ट्रेन में चढ़ने पर ही यह कैमरा ऑन हो जाएगा। इसके साथ ही इसमें वीडियो और आवाज़ की रिकॉर्डिंग शुरू हो जाएगी। आरपीएफ के जवान कैमरे को बंद नहीं कर सकेंगे। इसमें होने वाली रिकॉर्डिंग एक माह तक सुरक्षित रहेगी। ऐसे में कोई घटना होने पर रिकॉर्डिंग से मदद मिल सकती है। इन कैमरों से सुरक्षा के साथ आरपीएफ जवानों पर लगने वाले अभद्रता और वसूली के आरोप की सत्यता में जांच करने में मदद मिलेगी।
बड़ी खबर, बिहार में अब छत पर करे सब्जी की खेती, सरकार देगी पच्चीस हजार सब्सिडी, जानिए कैसे मिलेगा योजना का लाभ। जी हाँ, कृषि विभाग के उद्यान निदेशालय शहरी क्षेत्र के लोगों के लिए छत पर बागवानी योजना चला रहा है। जमीन खाली नहीं होने की वजह से सब्जी की खेती नहीं कर पा रहे लोगों के लिए यह अच्छी योजना है। शहर में हरित क्षेत्र बढ़ाने व वातावरण को शुद्ध करने के उद्देश्य से घर की छत पर बागवानी की योजना बनाई गई है। इसमें लोग अब घर की छत पर सब्जी या उत्पादन कर सकते हैं। छत पर 300 स्क्वायर फुट की एक यूनिट होगा। छत पर 300 स्क्वायर फुट खुले स्थान पर बागवानी की जाएगी। एक यूनिट की लागत पचास हजार रुपये होगी। इसके लिए विभाग की ओर से लाभुक को 50 प्रतिशत अनुदान दिया जाएगा। किसान को पच्चीस हजार रुपये खुद लगाना होगा। योजना का लाभ लेने के लिए किसान को ऑनलाइन आवेदन करना होगा। आवेदन में गृह स्वामी को बिजली बिल, बैंक खाता, जियो टैगिंग फोटो आदि देना होगा। इसके बाद उन्हें आवेदन के दौरान ही पच्चीस हजार रुपये जमा करना होगा। बड़ी खबर, Patna में आज से रात 11 बजे तक चलेगी बीएसआरटीसी की सिटी बसें, चार रूटों पर मिलेगी लोगों की ये सुविधाएं। जी हाँ, बिहार में कुछ चुने हुए रूटों पर 11 बजे रात तक बीएसआरटीसी की सिटी बसें चलेगी। अभी कुछ रूटों में रात 9 बजे तक तो कहीं 10 बजे तक ये बसें चलती है। देर रात 11 बजे तक बस सेवा चलाने का मुख्य उद्देश्य पीएमसीएच, एम्स और एनएमसीएच जैसे बड़े अस्पतालों में इलाज करवाने के लिए आने वाले लोगों को सुविधा देना है। आपको बता दें कि देर रात तक चलने वाले ये सभी बसें नई सीएनजी बसें होगी और यात्रियों की सुविधा के लिए इनमें prepaid card, one day pass, mobile ticketing और स्कैन व पे की सुविधा उपलब्ध होगी। और अंत की बड़ी खबर, पाटलिपुत्र यूनिवर्सिटी ने रचा इतिहास, छात्राओं को तैंतीस फीसदी आरक्षण देने वाले देश की पहली यूनिवर्सिटी बनी। जी हां, पाटलिपुत्र यूनिवर्सिटी बिहार की पहली यूनिवर्सिटी बन गई है जिसने स्नातक में एडमिशन में लड़कियों को आरक्षण देने का फैसला किया है। नए सत्र 2021-22 में पीपीयू में 100 सीटों में से 38 पर लड़कियों का एडमिशन होगा। पीपीयू ने इस बार एडमिशन में लड़कियों को 33 फीसदी आरक्षण दिया है। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि आपके गांव में सोलर स्ट्रीट लाइट लगी है नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।